हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rina Rina atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। आज टेन ऑक्यूपेशन थेरेपी का fine motor skill activity आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। ये एक्टिविटी करने से बच्चे को आई कांटेक्ट बढ़ेगा, सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा, पेंसिल होल्डिंग इंप्रूवमेंट होगा, राइटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा, बच्चे को थिंकिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा, attention focus eye hand coordination improvement होगा। तो एक एक्टिविटी में सारे इंप्रूवमेंट रहता है, तब भी तो थेरेपी करा के हमारा बच्चा एक अच्छा नॉर्मल लाइफ में आ सकता है। तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, हर एक एक्टिविटी आप लोग कराइए, कोई एक्टिविटी को हल्के में नहीं लेना है और बच्चे को फ्री टाइम बिल्कुल नहीं छोड़ना। आप जितना ज़्यादा काम कराएंगे उतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। अगर कोई पेरेंट्स मेरे साथ पर्सनल कांटेक्ट करना चाहता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी, फेसबुक, इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ से मेरे साथ कांटेक्ट कर सकता है। यूट्यूब में कोई पेरेंट्स अगर मेरे से कांटेक्ट नंबर मांगे तो मैं अपना कांटेक्ट नंबर नहीं दे सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ज़रूर कराइए। ये दो साल से लेके दस साल तक का बच्चे के लिए ये एक्टिविटी करा सकते। अगर जो बच्चा बीस साल पच्चीस साल भी हो गया उसमें इम्प्रूवमेंट नहीं है, वो बच्चा भी कर सकता है। मतलब जो बच्चा सीख गया उसको भी अगर फ्री टाइम पे आप इंगेज रखना चाहते हैं तो ये सारे एक्टिविटी करा सकते हैं। और जो बच्चा नहीं सीखा है उस बच्चे का एज नहीं मैटर करता, आपका बच्चा एक साल का हो, दो साल का हो, तीन साल का हो या बीस साल का हो, पच्चीस साल का हो, कोई भी एज की हो, आप ये करा सकते हैं। और जो बच्चा इंप्रूवमेंट हो गया वो भी कर सकता है फ्री टाइम में। तो आ जाइए, कैसे बच्चों की इंगेज रखना है, कैसे बच्चों को फाइन मोटर स्किल इंप्रूवमेंट करना है, सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट करना है, उसका टेन एक्टिविटी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। ये अगर बच्चा नहीं कर पा रहा है तो हाथ पकड़ के कराना है। हर एक काम मैंने अथर्वा को हाथ पकड़ के सिखाया, सालों साल प्रैक्टिस के बाद ही मेरा बच्चा हर एक काम सीखा है। एक दिन में सीखेगा नहीं। काफ़ी पेरेंट्स ऐसे होता है दो तीन महीना प्रैक्टिस के बाद जब बच्चा सीखता नहीं है तो बच्चा को फिर छोड़ देता है, सोचता है मेरे बच्चा नहीं कर पाएगा। तो इसलिए सीवियर बच्चा इंप्रूवमेंट नहीं कर सकता है। माइल्ड बच्चा तो बहुत जल्दी कैच कर लेता है एक्टिविटी, लेकिन सीवियर बच्चा जो होता है उनको सालों साल, एक साल, दो साल, तीन साल भी लग जाता है एक एक एक्टिविटी सिखाने में। तो उस टाइम आप हाथ पकड़ के अगर एक्टिविटी करते रहेंगे सालों साल तो आपका बच्चा भी ज़रूर इम्प्रूवमेंट करेगा, हर एक काम सीखेगा जो आपको भी सोच भी नहीं सकते हो। तो ऐसे करके मैंने अथर्वा को सिखाया और अभी अथर्वा बहुत अच्छा लेवल पे है, बहुत अच्छा कुछ कर रहा है। आपका बच्चा भी, आप सबका बच्चा करेगा। अगर पेरेंट्स ठान ले जे हमें काम करके बच्चों को इम्प्रूवमेंट कराना है तब भी बच्चा कर पाएगा, नहीं तो आप कुछ भी कर लो, कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं। एक्टिविटी एक रास्ता है जो हमारा बच्चों को एक नॉर्मल लाइफ दे सकता है। तो आ जाइए, दिखा देती हूँ टेन एक्टिविटी अथर्वा आपको करके दिखाएगा। फर्स्ट एक्टिविटी है पम पम बॉल को रोटी सेकने वाला जो चिमटी है उसे दूसरा प्लेट में रखना है। इसमें बच्चे को कलर कॉन्सेप्ट भी देना है। पिंक कलर की बॉल उठाओ, व्हाइट कलर की बॉल उठाओ, ग्रीन कलर की बॉल उठाओ, तो ऐसे करके कलर कॉन्सेप्ट भी देना है। इसमें चिमटी की कॉन्सेप्ट देना है, प्लेट की कॉन्सेप्ट देना है, ऐसे बातचीत करते रहना है तो बच्चे को वोकाबुलरी इसमें बढ़ता है, ऑब्जेक्ट आइडेंटिफिकेशन भी होता है, इसमें लैंग्वेज इंप्रूवमेंट भी होता है। और ये जब ये एक्टिविटी करेंगे, अगर बच्चा फास्ट टाइम में ऐसे नहीं पकड़ पाएगा, एक मिनट आप छोड़ो, बच्चा फास्ट टाइम में ऐसे थ्री फिंगर यूज़ नहीं कर पाएगा, उस टाइम फास्ट आपका बच्चा ऐसे पकड़ेगा, तो ऐसे पकड़ेगा, अगर ठीक से नहीं पकड़ पाए तो आप हाथ पकड़ के कराएंगे। अथर्वा को शुरू में ऐसे पकड़ता था, अभी तो अथर्वा सीख गया, शुरू में ऐसे पकड़ के मैं कराती थी, खोलो बंद क्यों कर रहा, फिर ऐसे करके मैंने सिखाया। तो अभी अथर्वा प्रॉपर पकड़ लेता है, चलो आप जैसे पकड़ते हो ऐसे पकड़ लो, हाँ। तो अभी अथर्वा पकड़ प्रॉपर पकड़ना सीख गया। ये एक साल में नहीं सीखा, तीन चार साल प्रैक्टिस के बाद बच्चे को हाथ में जब ग्रिप आता है तब भी ऐसे एक्टिविटी करा सकता है। तो जो सीवियर बच्चा होता है उसके लिए बहुत ही मुश्किल है, लेकिन लगे रहना है पेशेंस के साथ। नेक्स्ट एक्टिविटी है कपड़ा में डालने वाला जो क्लिप है, वो क्लिप से पम पम बॉल को दूसरा बर्तन में रखना है, प्लेट में रखना है। तो इस टाइम सिर्फ उसको चिमटी को खोलना है, बस प्रेस देके खोलना है, टाइट करके बंद नहीं रखना है। तो खोल के बॉल को उसके अंदर घुसाना है, उसके बाद फिर प्रेस करके फिर बॉल को निकालना है। तो ऐसे करके ये भी शुरू में बच्चा सारा फिंगर यूज़ नहीं कर पाता है, और शुरू में तो बच्चा प्रेशर ही नहीं दे पाता है। शुरू में एक सेकेंड शुरू शुरू में बच्चा ऐसे करेगा तो ऐसे पकड़ लेगा, ऐसे कर करके तो वो भी प्रेशर नहीं दे पाएगा, वो भी आपको हाथ पकड़ के ऐसे कराना है। जब भी बच्चों को ऐसे करेंगे, हमेशा ये छोटा है तो हमेशा ऐसे थ्री फिंगर आप यूज़ कराएंगे, ऐसे पकड़ के थ्री फिंगर यूज़ कराने से फिर बच्चा धीरे धीरे सीख जाता है। ये टाइम लगता है लेकिन सीख जाता है। तो ऐसे करके आप सिखाएंगे, प्रेस करो, हाँ, तो ऐसे करके करो। तो शुरू में बच्चा बहुत मुश्किल करेगा और उसको बच्चे हमेशा ना जब सिखाने जाएंगे टाइट रखता है हाथ को, इनको ना हाथ नॉर्मल रखना आता नहीं है, तो उस टाइम टाइट रखेगा तो आपको गुस्सा नहीं होना है। बच्चे को हमेशा बोलना है ढीला छोड़ो ढीला छोड़ो, लेकिन उसको पता ही नहीं होता है ना ढीला छोड़ना किसे कहता है। तो टाइट करे कुछ भी करे, आप अपना तरीका से अपना हाथ बच्चे को पकड़ के आपको नॉर्मली सिखाते रहना है, प्रैक्टिस करते करते फिर बच्चा सीख जाता है। नेक्स्ट एक्टिविटी है टॉवल को ऐसे कुसकाना, फिंगर की मूवमेंट करके, इसमें भी फाइन मोटर स्किल इम्प्रूवमेंट होता है। बच्चे को कुसका के ऐसे टॉवल को हाथ के अंदर रखना आता नहीं है, तो ऐसे हाथ पकड़ के आप, आपको सिखाना है। जब शुरू में ये सिखाती थी इतना टाइट हैंड रखता था जो अथर्वा को सिखाना मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट था। तो ऐसे करके सिखाना है हर एक काम मैं इसलिए दिखाती हूँ जो आप लोग कराइए।
आप लोग कराइए। अभी भी अथर्वा को हाथ पकड़ के जब मैं कुछ करने जाती हूँ, अभी भी अथर्वा टाइट हैंड करता है। उसके बाद ऐसे खोल के फिर बच्चे को ऐसे करके रोल करना सिखाना है। उसके बाद फिर ऐसे थाम को आगे करके रोल करना सिखाना है, मतलब कोचकाना, रोल नहीं है सॉरी। तो ऐसे करके थाम को आगे करके कोचकाना सिखाना है। ऐसे करते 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 फाइनली बहुत साल बाद फिर बच्चा सीख जाता है। तो ऐसे कुचका के हाथ के अंदर रखना बहुत मुश्किल है, लेकिन सीख जाता है, टाइम लगता है, मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है। नेक्स्ट एक्टिविटी है टॉवल को रोल करना। जब रोल करने देंगे तब बच्चा ढीला ढीला खुला आपके आप हाथ पकड़ के कराएंगे भी तो ढीला रोल करेगा। तो आपको उस टाइम बच्चे को बोलते रहना है ऐसे पकड़ के टाइट रोल करो, टाइट रोल करो, टाइट रोल करो। तो ये रोल करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन हाथ पकड़ के आपको पीछे बैठ के सिखाना है बच्चे को। तो ऐसे टाइट रोल करना है। ये अथर्वा भी टाइट रोल करता है। पहले अथर्वा को जब हाथ पकड़ के मैं सिखाती थी, ऐसे रोल हो गया तो ऐसे ऐसे, और इतना कभी-कभी इतना लूज छोड़ देता था पूरा बॉडी को, हाथ को, और कभी-कभी एकदम से हाथ को टाइट कर लिया तो हिलाना ही मुश्किल होता था। तो यही अप डाउन करते करते बच्चा सीख जाता है फाइनली कंटिन्यू प्रैक्टिस के बाद। उसके बाद सीजर यूज़ करना सिखाना है। ऐसे प्लास्टिक का जो ग्रिप वाला सीजर होता है प्लास्टिक का, इससे कोई काटेगा नहीं बच्चे को। शुरू में पेपर कटिंग नहीं करना होता है क्योंकि सीजर पकड़ना नहीं आता है बच्चे को, और इतना शार्प होता है तो हाथ उत काट जाए, कुछ समझ नहीं होता है ना बच्चे को स्टार्टिंग में। तो उस टाइम बच्चे को ये रोल करो, तो ये रोल करके क्ले को रोल करके प्लास्टिक का सीजर है, इससे कुछ नहीं काटेगा ये क्ले के अलावा। चलो क्ले काटो, तो इस टाइप का एक्टिविटी शुरू में करना है, क्ले काटना है। हाँ चलो, तो ये क्ले काटना अच्छा लगता है बच्चे को, ये कलरफुल भी होता है, थोड़ा मोटा भी होता है। और ये भी ऐसे करके अथर्वा को फिंगर घुसा के, फिर मैंने फिंगर घुसा के ऐसे करके सिखाया था। तो शुरू में आपका बच्चा टाइट हैंड करके बैठ जाएगा, हर एक एक्टिविटी में टाइट हैंड करके बैठ जाएगा, लेकिन आपको उसको हाथ को ढीला करके कैसे भी करके, आप माँ हो, आप पेरेंट्स हो, आपको सिखाना है अपना टेक्निक से। तो ऐसे करके अभी मज़ा आता है काट के।
Yes.
हाँ, तो ये काट के जब बच्चा सीख जाता है ना, बहुत मज़ा लेता है, क्योंकि क्ले है, कलरफुल है। तो इस एक्टिविटी के टाइम भी आप ऐसे बोलेंगे चलो सीजर से क्ले कटिंग करें, तो क्ले कौन सा कलर की है, येलो कलर की है, सीजर कौन सा कलर की है, पिंक और ग्रीन कलर की है। तो ऐसे करके आपको सिखाते रहना है, कलर कॉन्फिडेंस भी आ जाता है। ऐसे काम के साथ साथ बच्चे को हर चीज़ में कलर सिखाएंगे तो कलर सीख जाता है बच्चा। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे कोई भी साइज का बेल्ट लेंगे, बड़ा बेल्ट हो छोटा बेल्ट हो, ये होल में बेल्ट का ये वाला पार्ट डालना सिखाना है। तो शुरू में आप इसके अंदर डालना नहीं सिखाएंगे तो इसके अंदर डाल के फिर इसको इसमें डालना बच्चे के लिए बहुत मुश्किल होता है। इसलिए अथर्वा को जब मैंने सिखाया था तो ऐसे ही बेल्ट के अंदर ये ऐसे फोल्ड करा रहेगा, सिर्फ ये वाला पार्ट ये होल में एक के बाद जैसे फर्स्ट में घुसाया, सेकंड में घुसाएगा, ऐसे करके बोलते रहना है। पहले इसमें फर्स्ट में, उसके बाद नेक्स्ट में डालो, इसके बाद इसमें डालो।
ऐसे करके एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, तो बात का कॉन्सेप्ट आता है। चलो करो। तो ये भी हाथ पकड़ के बच्चों को सिखाना है, घुसाएगा फिर निकलेगा, निकाल के फिर नेक्स्ट में डालेगा। तो ये अथर्वा को अभी आता है, इसलिए सिखाने की ज़रूरत नहीं है। जो अब अथर्वा को सिखाया था मैंने, अथर्वा को ऐसे हाथ पकड़ के सिखाया था, तो ऐसे करके सिखाना है। बोल ऐसे हाथ पकड़ के इसमें डालना है, ऐसे करके बच्चे को ऐसे फिर फिंगर से ऐसे करके सिखाना है। उसके बाद फिर खोलो, नेक्स्ट में डालना है बेटा, नेक्स्ट, इसके बाद, इसके बाद नेक्स्ट आता है। तो ऐसे करके सिखाते रहना है, तो बच्चा सीख जाता है, टाइम लगेगा। नेक्स्ट एक्टिविटी सिखाना है बच्चे को, ऐसे करके पेपर छोटा छोटा पीसेस करके फाड़ना सिखाना है। तो ये भी मुश्किल है बच्चे को, हमारे बच्चों को पेपर फाड़ना नहीं आता है। जब भी आप पेपर देंगे तो ऐसे खींचेगा, तो ये आप हाथ पकड़ के बच्चे को सिखाएंगे तो आप बच्चा सीख जाता है, टाइम लगता है। अथर्वा को पेपर पढ़ना सीखने में छः महीना टाइम लगा था, हाथ पकड़ के छः महीना प्रैक्टिस के बाद मेरा बच्चा पेपर पढ़ना सीखा। अथर्वा के लिए बहुत मुश्किल था पेपर फाड़ना, क्योंकि उसको फाइन मोटर स्किल और उसको फाड़ने का कॉन्सेप्ट नहीं था। अभी भी अथर्वा को फाइन मोटर स्किल में प्रॉब्लम है, ऐसे एकदम फुल फाइनल हमारे जैसे परफेक्ट नहीं है। तो ऐसे जब मैंने सिखाया था ऐसे करके सिखाया था, एक मिनट हाथ ढीला छोड़ो। तो अभी भी अथर्वा को हाथ टाइट ढीला थोड़ा सा मुश्किल कर लेता है, ढीला नहीं छोड़ता है। कभी भी हाथ पकड़ लो, एक्टिविटी के टाइम इतना टाइट हाथ पकड़ते थे, जब हाथ पकड़ के करता था गुस्सा आता था, लेकिन गुस्सा को काबू में रख के बच्चों के साथ काम करना है, उसके बाद ही बच्चा सीखता है। ऐसे हाथ पकड़ के आप बोलेंगे पेपर को छोटा छोटा पीसेस करना है, तो उसमें छोटा का पीसेस का एक कॉन्सेप्ट आएगा, पेपर का कॉन्सेप्ट आएगा। तो ऐसे ही तो धीरे धीरे बच्चे को आइडेंटिफिकेशन बढ़ता है ऑब्जेक्ट की और बच्चे को वोकाबुलरी बढ़ता है। नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे रबर का बॉल लेना है, उसके अंदर ऐसे एक एक फिंगर को दबाना है। तो इसमें एक एक फिंगर बच्चा नहीं दबा सकता क्योंकि इनका फिंगर पे ना ग्रिप रहता ही नहीं है। तो आप हल्का हाथ में ऐसे करके प्रेशर देंगे, पकड़ के ऐसे प्रेशर देना है, क्योंकि ऐसे करके बच्चा देगा तो फिर यहाँ पर दर्द या चोट लगने की चांसेस रहता है। तो ऐसे करके आप प्रेशर देंगे तो आप खुद ही प्रेशर दे के देखिए अपना दूसरा हाथ से, तो आपको फिंगर पे भी प्रेशर आएगा। तो ऐसे करके देना है बच्चे को, वन टू ऐसे करके काउंटिंग, थ्री फोर फाइव, ऐसे आप टू टाइम या थ्री टाइम दे सकते हैं, मॉर्निंग इवनिंग जब भी आपको टाइम मिले। ये एक्टिविटी का कोई टाइम टेबल नहीं है। चलो दूसरा हाथ से पकड़ लो, हाँ। तो ऐसे करके अभी तो अथर्वा कर लेता है खुद ब खुद, लेकिन मुश्किल बहुत है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। करो बेटा करो, कैसे भी कर सकते हो, आपको जैसे आता है बस आप ऐसे ही करोगे। तो नेक्स्ट एक्टिविटी है, ऐसे गत्ता लेना है, उसमें होल करना है और लेस को घुसाना सिखाना है। तो ये भी हाथ पकड़ के सिखाना है, किसी भी होल में बच्चा डाले तो बस ज़्यादा खींचने की ज़रूरत नहीं।
हाँ, कोई भी होल में डाले, बस करते रहो, आप करते रहो, मामा को बोलने दो, आप करते रहो। तो इसमें क्या होता है, फिर बाद में लेस बनने का कॉन्सेप्ट आता है बच्चे को। कोई भी होल में डालते रहे और छेद में डालने का कॉन्सेप्ट बच्चे को बहुत मुश्किल है। या रखो नीचे, नहीं तो कैमरा पे नहीं आएगा। हाँ ऐसे, वेरी गुड, हम्म, शाबाश, वेरी गुड, एक्सीलेंट, शाबाश। अभी इसको देखो थोड़ा बड़ा हुआ है, तो किधर खींच के लेवल करोगे, किसको खींचोगे लेवल करने के लिए, ऐसे बनाने के लिए किसको खींचना है? दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, ये तो बढ़ रहा है, आपको घटाना है ना। हाँ घटाओ, वेरी गुड, शाबाश। मामा ने सोचा आपको शायद नहीं कर पाओगे। तो जब मैंने अथर्वा को ये सिखाया था, ऐसे हाथ पकड़ के सिखाया था बच्चे को। हाथ पकड़ के सिखाना बहुत मुश्किल है। हमारा बच्चा, मैं बोलती हूँ ना, हमेशा हाथ को ना टाइट करके रखता है, तो टाइट करके रखने से फिर मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हमें कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहना है। इनको समझ नहीं होता है टाइट हैंड करना है या सॉफ्ट हैंड करना है या लूज हैंड करना है, ये पता नहीं होता है। लेकिन आपको हमेशा बोलते रहना है, बच्चा ढीला छोड़ो, बच्चा हैंड को ढीला छोड़ो, ऐसे करते करते फिर धीरे धीरे ये सीख जाता है। तो ऐसे करके सिखाते रहना है। ऐसे गत्ता की नॉर्मली एक वो करके रखेंगे और उसमें कराएंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी है, बच्चों को इसे हाथ में कलरफुल पेपर टेप लगा देंगे और बच्चा खींच के उठाए। तो इसमें आई कांटेक्ट इम्प्रूवमेंट होता है, कलर आइडेंटिफिकेशन होता है। चलो उठाओ। तो ऐसे आप फ्री टाइम में ये बहुत इंटरेस्ट लेके भी बच्चा करता है। तो शुरू में ना वो उसको पार्ट ढूंढना मुश्किल होता है, उसके बाद आप हाथ पकड़ के सिखाएंगे तो बच्चे को वो पार्ट ढूंढना भी इजी हो जाता है। उसके बाद जब बच्चा थोड़ा सीख जाएगा ना, ऐसे कर देंगे, थोड़ा सीखने के बाद ऐसे कर देंगे, उसके बाद बोलेंगे उठाओ। पहले कौन सा उठाना है, ऊपर वाला उठाना है या नीचे वाला उठाना है, कोई भी उठाए लेकिन बच्चे को उठाना है। तो अगर मुश्किल हो तो फास्ट ऊपर वाला ही उठाना सिखाना है, उसके बाद सेकेंड ऊपर कौन सा है वो उठाना सिखाना है। तो ऐसे करके पकड़ पकड़ के बता के बता के सिखाएंगे तो उठ जाता है और सीख भी जाता है। तो फ्रेंड्स ऐसे था टेन एक्टिविटी, तो आप लोग भी बच्चों के साथ ज़रूर कराइए, आपका बच्चा भी इम्प्रूवमेंट करेगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे शेयर ज़रूर कीजिए, उस पेरेंट्स तक पहुंचाइए जहां पर सेंटर अवेलेबल नहीं है, थेरेपिस्ट अवेलेबल नहीं है, उस पेरेंट्स भी घर पे बैठ के काम करके या उनको दिमाग में ये आइडिया आ जाए जो हमें काम करने की ज़रूरत है, फ्री छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर मेरा वीडियो उन पेरेंट्स तक पहुँचे, अगर ध्यान से मेरा बात सुने, हर एक बच्चा, हर एक पेरेंट्स मेहनत करे, हर एक बच्चा अच्छा लाइफ ले, ले सकता है और पेरेंट्स बच्चे को अच्छा लाइफ दे सकता है। तो काम जरूर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज या तक नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tata bye bye, thank you so much.